नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel DHAMAKA GK पर। दोस्तों आज मैं आपको करवाने जा रही हूँ पिनेकल एसएससी सामान्य अध्ययन की बुक के तीसरे एडिशन से रसायन विज्ञान सेक्शन के टॉपिक कार्बनिक रसायन विज्ञान से संबंधित दिए गए मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्नों को। दोस्तों सभी प्रश्न आपकी प्रीवियस ईयर परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं और आगे भी आपकी होने वाली परीक्षाओं में इनमें से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इसलिए आप इन प्रश्नों की वीडियो को पूरा जरूर देखें और वीडियो में दिए गया कंटेंट पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरी एग्जाम रिलेटेड वीडियो मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अभी तक हमने रसायन विज्ञान सेक्शन के कुल चार टॉपिक में 124 प्रश्नों को कवर किया है और दोस्तों ये हमारा रसायन विज्ञान सेक्शन में पांचवा टॉपिक है कार्बनिक रसायन विज्ञान। और दोस्तों इसमें हमारे प्रश्न शुरू हो रहे हैं 125वें प्रश्न से। दोस्तों प्रश्न हमें दिया गया है आइसोपेंटेन जिसे डैश भी कहा जाता है एक शाखित श्रृंखला संतृप्त हाइड्रोकार्बन है जिसका रासायनिक सूत्र सी फाइव एच ट्वेल्व है। दोस्तों आंसर इसका two methyl butane, two methyl butane. Isopentane जिसे टू मिथाइल ब्यूटेन भी कहा जाता है, आइसोपेंटेन जिसे टू मिथाइल ब्यूटेन भी कहा जाता है, आइसोपेंटेन जिसे टू मिथाइल ब्यूटेन भी कहा जाता है एक शाखित श्रृंखला संतृप्त हाइड्रोकार्बन है जिसका रासायनिक सूत्र सी फाइव एच ट्वेल्व है। Two three dimethyl butane hexane का एक समावयता यानी कि आइसोमर है। आइसोब्यूटेन एक अल्केन है जो प्रोपेन को मिथाइल समूह द्वारा स्थिति दो पोजीशन टू पर प्रतिस्थापित किया जाता है। ब्यूटाडाइन, नाइलॉन और कुछ अन्य के लिए कम मात्रा में कई प्रत्यास्थलक ABC acrylonitrile butadiene styrene styrene polymer के लिए कच्चा माल है। ब्यूटाडाइन, नाइलॉन और कुछ अन्य के लिए कम मात्रा में कई प्रत्यास्थलक एबीसी के लिए कच्चा माल है। अगला प्रश्न है एक सौ छब्बीसवां प्रश्न, नाइट्रोमीथेन का सही रासायनिक सूत्र कौन सा है? नाइट्रोमीथेन का सही रासायनिक सूत्र कौन सा है? दोस्तों आंसर है इसका C H three N O two, C H three N O two, C H three N O two nitromethane होता है इसका आणविक सूत्र नाइट्रोमीथेन का। नाइट्रोमीथेन का उपयोग औद्योगिक रोगाणुरोधी और फार्मास्यूटिकल बनाने के लिए किया जाता है और इसका उपयोग मिट्टी के फ्यूमिगेंट और रेस कार इंजनों में ईंधन के रूप में किया जाता है। C H three N O nitrosomethane, nitrosomethane और C H four N O two oxidoamino methanol, methanol और C H three N O three methyl nitrate, C H three N O three methyl nitrate. एक सौ सत्ताईसवां प्रश्न है, किस यौगिक का रासायनिक सूत्र C H C L C L three है जिसका गलनांक दो सौ नौ केल्विन है? किस यौगिक का रासायनिक सूत्र C H C L three है जिसका गलनांक 209 केल्विन है, जिसका जो गलनांक है वो 209 केल्विन है। दोस्तों आंसर इसका क्लोरोफॉर्म का, क्लोरोफॉर्म का। क्लोरोफॉर्म एक रंगहीन तरल है जो जल्दी से गैस में वाष्पित हो जाता है। क्लोरोफॉर्म दोस्तों जिसका सूत्र है C H C L three एक रंगहीन तरल है जो जल्दी से गैस में वाष्पित हो जाता है। कार्बन टेट्राक्लोराइड एक साफ रंगहीन वाष्पशील और बहुत स्थिर क्लोरीन युक्त हाइड्रोकार्बन है। क्लोरोफेनॉल एक क्लोरीन युक्त सुगंधित यौगिक है और इसे बड़े पैमाने पर कवकनाशी के रूप में उपयोग किया जाता है। Two chloroethanol C two H five C L O मुख्य रूप से एथिलीन ऑक्साइड के संश्लेषण और रंजक, फार्मास्यूटिकल बायोसाइड्स और प्लास्टिसाइजर को बनाने के लिए कई सिंथेटिक प्रतिक्रियाओं के लिए उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, एथेन के संरचनात्मक सूत्र की पहचान करें। एथेन के संरचनात्मक सूत्र की पहचान करें। दोस्तों आंसर है इसका option D H two C बराबर H C H two, H two C बराबर सी एच टू। ये दोस्तों एथेन का संरचनात्मक सूत्र है। एथेन सरलतम क्षारीय हाइड्रोकार्बन है। एथेन सरलतम क्षारीय हाइड्रोकार्बन है जिसका सूत्र सी टू एच फोर या सी टू सी बराबर सी एच टू है। यह एक रंगहीन ज्वलनशील गैस है जिसमें शुद्ध होने पर हल्की मीठी और मांसल गंध होती है। इसका उपयोग ज्यादातर पॉलीथीन बनाने और फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है, उस विधि की पहचान करें जिसका उपयोग कार्बनिक यौगिकों को शुद्ध करने के लिए नहीं किया जाता है। उस विधि की पहचान करें जिसका उपयोग कार्बनिक रासायनिक यौगिकों को शुद्ध करने के लिए नहीं किया जाता है। दोस्तों आंसर है इसका अवसादन सेडिमेंटेशन। अवसादन सेडिमेंटेशन। अवसादन वह प्रक्रिया है जिसमें गुरुत्वाकर्षण के कारण कण एक तरल से अलग हो जाते हैं। अवसादन सेडिमेंटेशन वह प्रक्रिया है जिसमें गुरुत्वाकर्षण के कारण एक कारण कण एक तरल से अलग हो जाते हैं। ऊर्ध्वपातन यानी कि सब्लिमेशन एक भौतिक रासायनिक प्रक्रिया है जिसमें कोई पदार्थ मध्यवर्ती द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए बिना ठोस अवस्था से सीधे गैस में परिवर्तित हो जाता है। किसी विलयन या गलित धातु में से प्राकृतिक या कृत्रिम विधि से ठोस क्रिस्टल बनाने की प्रक्रिया को क्रिस्टलन या क्रिस्टलीकरण कहते हैं। किसी विलयन या गलित धातु में से प्राकृतिक या कृत्रिम विधि से ठोस क्रिस्टल बनाने की प्रक्रिया को क्रिस्टलन या क्रिस्टलीकरण कहते हैं। आसवन एक तरल मिश्रण से घटकों या पदार्थों को चयनात्मक उबलने और संक्षेपण का उपयोग करके अलग करने की प्रक्रिया है। 130 प्रश्न है, इस समूह को पहले पैराफिन नाम दिया गया था। इस समूह को पहले पैराफिन नाम दिया गया था। दोस्तों आंसर इसका एल्केन्स को, एल्केन्स को, एल्केन्स को पहले पैराफिन नाम दिया गया था।
एल्केन्स को पहले पैराफिन नाम दिया गया था। एल्केन्स यौगिकों की एक श्रृंखला है जिसमें एकल सहसंयोजक बंधों के साथ कार्बन और हाइड्रोजन परमाणु होते हैं। एल्केन का आणविक सूत्र methane C H four, ethane C two H six, propane C three H eight और ब्यूटेन सी फोर एच टेन और पेंटेन सी फाइव एच ट्वेल्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रासायनिक सूत्र C H three C H two C L के साथ कौन सा रासायनिक यौगिक फोम युक्त प्लास्टिक में ब्लोइंग एजेंट के रूप में उपयोग किया जाता है? रासायनिक सूत्र C H three C H two C L के साथ कौन सा रासायनिक यौगिक फोम युक्त प्लास्टिक में ब्लोइंग एजेंट के रूप में उपयोग किया जाता है? दोस्तों आंसर है इसका क्लोरोइथेन। क्लोरोइथेन रासायनिक सूत्र chloroethane C H three C H two C L है। क्लोरोइथेन का दोस्तों सूत्र दिया गया है C H three C H two C L और क्लोरोमेथेन का है सी एच थ्री सी एल और वन क्लोरोप्रोपेन का सूत्र है C three H seven C L और थ्री क्लोरोहेक्सेन का सूत्र है C H C six H thirteen C L C six H thirteen C L. यह है आपका थ्री क्लोरोहेक्सेन का आणविक सूत्र। एक सौ बत्तीसवां प्रश्न है, अल्कोहल या फिनोल जैसे हाइड्रोक्सिल यौगिक के साथ ऑक्सो एसिड की अभिक्रिया से कौन सा कार्यात्मक समूह यौगिक प्राप्त होता है? अल्कोहल या फिनोल जैसे हाइड्रोक्सिल यौगिक के साथ ऑक्सी एसिड की अभिक्रिया से कौन सा कार्यात्मक समूह यौगिक प्राप्त होता है? दोस्तों आंसर है इसका एस्टर। एस्टर एक रासायनिक यौगिक है जो एक एसिड से प्राप्त होता है। एस्टर एक रासायनिक यौगिक है जो एक एसिड से प्राप्त होता है जिसमें कम से कम एक माइनस ओ एच हाइड्रोक्सिल समूह को एक माइनस ओ माइनस एल्कोइल समूह द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है, जैसा कि एक कार्बोक्सिलिक एसिड और एक अल्कोहल की प्रतिस्थापन अभिक्रिया में होता है। उदाहरण के लिए एथिल एसीटेट, प्रोपाइल मेथोनॉइट आदि। एस्टर शब्द जर्मन रसायनिक लियोपोल्ड गैमलिन के द्वारा पेश किया गया था। एस्टर शब्द जर्मन रसायनज्ञ लियोपोल्ड गैमलिन के द्वारा पेश किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन C six H four C L two सूत्र के साथ एक कार्बनिक यौगिक है जिसका उपयोग कपड़े के कीट पतंगों को नियंत्रित करने के लिए एक धूमक कीटनाशक के रूप में किया जाता है? दोस्तों आंसर है इसका पैराडीक्लोरोबेंजीन। पैराडीक्लोरोबेंजीन पैराडीक्लोरोबेंजीन C six H four C L two का उपयोग कपड़े के पतंगों को नियंत्रित करने के लिए एक फ्यूमिगेंट कीटनाशक के रूप में किया जाता है। पैराडीक्लोरोबेंजीन C six H four C L two का उपयोग कपड़े के पतंगों को नियंत्रित करने के लिए एक फ्यूमिगेंट कीटनाशक के रूप में किया जाता है। Ethyl benzene C six H six C H two C H three styrene का निर्माण करता है जो प्लास्टिक बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला एक यौगिक है।
Benzoyl chloride C seven H five C L O मुख्य रूप से पेरोक्साइड के उत्पादन के लिए उपयोगी है। Chlorobenzene C six H five C L मुख्य रूप से एक विलायक, एक अपघटन कारक है और इसे एक रासायनिक मध्यवर्ती के रूप में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बनिक यौगिक के आई यू पी ए सी नाम के प्रारूप में रूट शब्द का प्रयोग निम्न को दर्शाने के लिए किया जाता है। कार्बनिक यौगिक के आई यू पी ए सी नाम के प्रारूप में रूट शब्द का प्रयोग निम्न को दर्शाने के लिए किया जाता है। दोस्तों दिए गए आपके ऑप्शन हैं, ऑप्शन ए कार्यात्मक समूह जो यौगिक में मौजूद हो सकते हैं। दूसरा है दोस्तों दिए गए यौगिक की चक्रीय चक्रीय प्रकृति, दिए गए यौगिक की चक्रीय या फिर चक्रीय प्रकृति। और तीसरा दोस्तों ऑप्शन मूल श्रृंखला में कार्बन परमाणुओं की संख्या। और चौथा ऑप्शन है दोस्तों पार्श्व श्रृंखला या स्थापन समूह की स्थापन समूह की उपस्थिति, पार्श्व श्रृंखला या स्थापन समूह की उपस्थिति। दोस्तों आंसर इसका ऑप्शन सी मूल श्रृंखला में कार्बन परमाणुओं की संख्या, मूल श्रृंखला में कार्बन परमाणुओं की संख्या। International Union of Pure and Applied Chemistry यानी कि आई यू पी ए सी में मूल श्रृंखला में कार्बन परमाणु की संख्या का प्रतिनिधित्व करने के लिए रूट शब्द का उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है C H three C H two O H सूत्र वाले यौगिक का नाम क्या है? C H three C H two O H सूत्र वाले यौगिक का नाम क्या है? दोस्तों आंसर है इसका इथेनॉल। इथेनॉल जिसका सूत्र है दोस्तों C H three C H two O H. और इथेनॉल का जो उपयोग है दोस्तों वो दवाओं, प्लास्टिक, लाख, पॉलिश, प्लास्टिसाइजर और सौंदर्य प्रसाधनों के निर्माण में किया जाता है। इथेनॉल का जो दोस्तों उपयोग है वो दवाओं, प्लास्टिक, लाख, पॉलिश, प्लास्टिसाइजर और सौंदर्य प्रसाधनों के निर्माण में किया जाता है। एसिटिक एसिड जिसका सूत्र है C H three C O O H और इसका जो उपयोग है सिरका में acetic acid, vinyl acetate monomer का उत्पादन, एसिटिक एनहाइड्राइड का उत्पादन, एस्टर का उत्पादन एक विलायक के रूप में। मीथेन सी एच फोर मुख्य रूप से गर्मी और प्रकाश बनाने के लिए ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। मीथेन सी एच फोर मुख्य रूप से गर्मी और प्रकाश बनाने के लिए ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता है। क्लोरोफॉर्म C H C L three का उपयोग विलायक के रूप में अन्य रसायनों को फ्यूमिगेंट के रूप में करने के लिए किया जाता है। क्लोरोफॉर्म का उपयोग विलायक के रूप में अन्य रसायनों को फ्यूमिगेंट के रूप में करने के लिए किया जाता है। एक सौ छत्तीसवां दोस्तों प्रश्न आगे हमें दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन मोनोसैकेराइड का उदाहरण है? निम्नलिखित में से कौन मोनोसैकेराइड का उदाहरण है? दोस्तों आंसर है ऑप्शन बी, ए और डी दोनों। ए और डी दोनों ही मोनोसैकेराइड के एग्जाम्पल है, फ्रुक्टोज और ग्लूकोज।
मोनोसेकेराइड में ग्लूकोज, डेक्सट्रोज, फ्रुक्टोज, गैलेक्टोज और जाइलोज और राइबोज शामिल है। मोनोसेकेराइड में glucose, dextrose, fructose, galactose, xylose और राइबोज शामिल है। ओलिगोसैकेराइड में सुक्रोज, लैक्टोज और माल्टोज शामिल है। स्टार्च, सेलुलोज और ग्लाइकोजन पॉलीसेकेराइड के कुछ उदाहरण है। अगला प्रश्न है, कार्बन के कुल कितने प्राकृतिक समस्थानिक होते हैं? कार्बन के कुल कितने प्राकृतिक समस्थानिक होते हैं? दोस्तों आंसर है इसके होते हैं तीन। कार्बन के कुल जो है प्राकृतिक समस्थानिक होते हैं तीन। कार्बन तीन समस्थानिकों में स्वाभाविक रूप से होता है। कार्बन तीन समस्थानिकों में स्वाभाविक रूप से होता है। कार्बन बारह जिसमें छह न्यूट्रॉन होते हैं प्लस छह प्रोटॉन बारह के बराबर। कार्बन तेरह जिसमें सात न्यूट्रॉन होते हैं और कार्बन चौदह जिसमें आठ न्यूट्रॉन होते हैं। एक समस्थानिक एक रासायनिक तत्व के परमाणुओं की दो या दो से अधिक प्रजातियों में से एक है जिसमें समान परमाणु संख्या और स्थिति होती है। अगला प्रश्न है, असंतृप्त कार्बन यौगिक किसके साथ जलते हैं? असंतृप्त कार्बन यौगिक किसके साथ जलते हैं? दोस्तों आंसर है इसका पीली कालिख की लौ के साथ। पीली कालिख की लौ के साथ। असंतृप्त कार्बन यौगिक एक पीली कालिख की ज्वाला से जलते हैं। असंतृप्त कार्बन यौगिक एक पीली कालिख की ज्वाला से जलते हैं। जलने पर एथिलीन जैसे असंतृप्त कार्बन यौगिक हवा में अपूर्ण दहन के कारण पीली कालिख की ज्वाला उत्पन्न करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन ग्रेफाइट का गुण नहीं है? निम्नलिखित में से कौन ग्रेफाइट का गुण नहीं है? दोस्तों दिए गए आपके ऑप्शन है, यह विद्युत का सुचालक है, दूसरा है दोस्तों इसका गलनांक कम होता है, तीसरा दोस्तों हीरे की तुलना में इसका घनत्व कम होता है, दोस्तों चौथा है ये ऊष्मा का सुचालक है। तो आपसे ये पूछा गया है कि ग्रेफाइट का इनमें से जो गुण है वो कौन सा नहीं है। दोस्तों आंसर इसका, इसका गलनांक कम होता है, ये जो है ग्रेफाइट का गुण नहीं है, बाकी सभी तीनों है। ये विद्युत का सुचालक है, हीरे की तुलना में इसका घनत्व कम होता है और ये ऊष्मा का सुचालक है। इसका गलनांक कम होता है, यह कथन जो है ग्रेफाइट का गुण नहीं है। इसका गलनांक कम होता है, यह कथन ग्रेफाइट का गुण नहीं है। ग्रेफाइट का गलनांक हीरे के गलनांक से थोड़ा बड़ा होता है क्योंकि ग्रेफाइट में सी सी बंधों में आंशिक रूप से द्विबंध चरित्र होता है और इसलिए मजबूत होते हैं और इन्हें तोड़ना अधिक कठिन होता है। घरों में खाना पकाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली तरल पेट्रोलियम गैस एलपीजी का संयोजन है। घरों में खाना पकाने वाले के लिए इस्तेमाल की जाने वाली तरल पेट्रोलियम गैस यानी कि एलपीजी का संयोजन है। दोस्तों आंसर इसका प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण, प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण। तरलीकृत पेट्रोलियम गैस यानी कि एलपीजी हल्के हाइड्रोकार्बन यौगिकों का मिश्रण है। तरलीकृत पेट्रोलियम गैस एलपीजी हल्के हाइड्रोकार्बन यौगिकों का मिश्रण है। इसमें मुख्य रूप से ब्यूटेन सी फोर एच टेन या प्रोपेन सी थ्री एच एट या दोनों का ही ये मिश्रण होता है। एथिल मरकैप्टन का एक उपयोग गंधहीन गैसों जैसे ब्यूटेन, प्रोपेन और पेट्रोलियम में एक चेतावनी गंध देने के लिए योजक के रूप में किया जाता है। एथिल मरकैप्टन का उपयोग।
निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक गैस का सबसे बड़ा घटक है? निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक गैस का सबसे बड़ा घटक है? दोस्तों आंसर है इसका methane. Methane methane C H four प्राकृतिक गैस का सबसे बड़ा घटक है। मीथेन सी एच फोर प्राकृतिक गैस का सबसे बड़ा घटक है। आर्द्रभूमि मीथेन का सबसे बड़ा प्राकृतिक स्रोत है। यह प्राकृतिक मीथेन उत्सर्जन का अठहत्तर प्रतिशत उत्पादन करता है। मीथेन सी एच फोर दूसरी सबसे महत्वपूर्ण ग्रीन हाउस गैस है। उन प्रतीकों में जिनके सामान्य अर्थ है, निम्नलिखित में से इसका किसका प्रयोग परमाणु द्रव्यमान की इकाई को परिभाषित करने के मानक के रूप में किया जाता है? उन प्रतीकों में जिनके सामान्य अर्थ हैं, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग परमाणु द्रव्यमान की इकाई को परिभाषित करने के मानक के रूप में किया जाता है? दोस्तों आंसर है सी बारह का, सी बारह यानी कि कार्बन बारह का। परमाणु द्रव्यमान को कार्बन परमाणु के द्रव्यमान के बारहवें भाग के बराबर द्रव्यमान के रूप में परिभाषित किया जाता है। किसी भी तत्व के समस्थानिक का द्रव्यमान कार्बन बारह मानक के संबंध में ही व्यक्त किया जाता है। अगला प्रश्न है, ब्यूटेन गैस का सूत्र क्या है? ब्यूटेन गैस का सूत्र क्या है? दोस्तों आंसर है इसका option B C four H ten. C four H ten butane gas का सूत्र है सी फोर एच टेन। उन तीन कार्बन अणुओं को क्या कहा जाता है जो सभी जीवों में पोषण की प्रक्रिया के पहले चरण के दौरान ग्लूकोज के छह कार्बन अणुओं से टूटते हैं? उन तीन कार्बन अणुओं को क्या कहा जाता है जो सभी जीवों में पोषण की प्रक्रिया के पहले चरण के दौरान ग्लूकोज के छह कार्बन अणुओं से टूटते हैं? दोस्तों आंसर है इसका पाइरुवेट। पाइरुवेट पाइरुवेट ग्लाइकोलाइसिस द्वारा उत्पन्न होता है। पाइरुवेट ग्लाइकोलाइसिस के द्वारा उत्पन्न होता है। पाइरुवेट ग्लाइकोलाइसिस के द्वारा उत्पन्न होता है। ग्लाइकोलाइसिस छह कार्बन मोनोसैकेराइड ग्लूकोज से शुरू होता है। पहले कुछ चरणों में ग्लूकोज फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट का उत्पादन करने के लिए फास्फोरिलीकरण और आइसोमराइजेशन से गुजरता है। एक अन्य फास्फोराइलेशन प्रतिक्रिया इस हेक्सोज चीनी को दो तीन कार्बन अणुओं ग्लिसराइल्डिहाइड फॉस्फेट जी थ्री पी और डाइहाइड्रोक्सीएसीटोन फॉस्फेट डी एच ए पी में विभाजित करने की सुविधा प्रदान करती है। इन प्रारंभिक चरणों में ऊर्जा के इनपुट की आवश्यकता होती है और ग्लूकोज के प्रत्येक अणु के लिए एटीपी के दो अणुओं का उपयोग होता है, लेकिन इसके परिणामस्वरूप हेक्सोज का दो ट्राइओज अणुओं में बड़ा परिवर्तन होता है। एक सौ पैंतालीसवां प्रश्न दोस्तों दिया गया है, कार्बनिक यौगिक डैश के यौगिक होते हैं। कार्बनिक यौगिक डैश के यौगिक होते हैं। आंसर है इसका कार्बन के। ठोस द्रव या गैसीय अवस्था में वे यौगिक जिनके अणुओं में कार्बन होता है कार्बनिक यौगिक कहलाते हैं। ठोस द्रव या गैसीय अवस्था में वे यौगिक जिनके अणुओं में कार्बन होता है कार्बनिक यौगिक कहलाते हैं। अगला प्रश्न है।
डाइक्लोरोफ्लोरोमीथेन का रासायनिक सूत्र कौन सा है? डाइक्लोरोफ्लोरोमीथेन का रासायनिक सूत्र कौन सा है? आंसर इसका option D C C L two F two. C C L two F two dichloro difluoromethane का रासायनिक सूत्र है। डाइक्लोरो डिफ्लोरोमीथेन का रासायनिक सूत्र है। फ्लोरो होगा यहाँ पे, डाइक्लोरोफ्लोरोमीथेन। निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का एलोट्रोपिक रूप है? निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का एलोट्रोपिक रूप है? दोस्तों आंसर है option B graphite. Graphite carbon का अपरूप है। ग्रेफाइट कार्बन का अपरूप है। प्रोपेन में क्रमशः कितने कार्बन और हाइड्रोजन परमाणु होते हैं? प्रोपेन में क्रमशः कितने कार्बन और हाइड्रोजन परमाणु होते हैं? आंसर इसका तीन और आठ। तीन कार्बन और आठ हाइड्रोजन परमाणु होते हैं प्रोपेन में। प्रोपेन एक तीन कार्बन अल्केन है जिसका रासायनिक सूत्र सी थ्री एच एट है। इसमें तीन कार्बन परमाणु की एक श्रृंखला है, क्योंकि तीन कार्बन की एक श्रृंखला के लिए दो multiply three plus two hydrogen परमाणु की आवश्यकता होती है, जो आठ के बराबर होती है, जो आठ के बराबर होती है। एक बेंजीन अणु की संरचना में बंधन कोण डिग्री में क्या है? एक बेंजीन अणु की संरचना में बंधन कोण डिग्री में क्या है? दोस्तों आंसर है इसका 120, 120। बेंजीन एक कार्बनिक रासायनिक यौगिक है जिसका आणविक सूत्र सी सिक्स एच सिक्स है। बेंजीन एक कार्बनिक रासायनिक यौगिक है जिसका आणविक सूत्र सी सिक्स एच सिक्स है। इसमें एक नियमित अष्टभुज का आकार होता है। बेंजीन अणु छह कार्बन परमाणु से बना होता है जिसमें 120 डिग्री के बंधन कोण होते हैं। 150 प्रश्न दोस्तों, निम्न में से कौन मीठी महक वाला पदार्थ है? निम्न में से कौन मीठी महक वाला पदार्थ है? दोस्तों आंसर इसका एस्टर। एस्टर सुगंधित पदार्थ होते हैं और इनका उपयोग परफ्यूम बनाने में किया जाता है। वे तब उत्पन्न होते हैं जब एक एसिड उत्प्रेरक की उपस्थिति में कार्बोक्सिलिक एसिड को अल्कोहल के साथ गर्म किया जाता है। उत्प्रेरक आमतौर पर सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड होता है। एस्टर सुगंधित पदार्थ होते हैं और इनका उपयोग परफ्यूम बनाने में किया जाता है। वे तब उत्पन्न होते हैं जब एक एसिड उत्प्रेरक की उपस्थिति में कार्बोक्सिलिक एसिड को अल्कोहल के साथ गर्म किया जाता है। उत्प्रेरक आमतौर पर सांद्र सल्फ्यूरिक एसिड होता है। दोस्तों वीडियो में दिया गया कंटेंट पसंद आ रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरे एग्जाम रिलेटेड वीडियो मिलते रहे। दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं, हमें प्रश्न दिया गया है एक सौ इक्यावनवां प्रश्न, निम्न में से कौन एक असंतृप्त कार्बन यौगिक है? निम्न में से कौन एक असंतृप्त कार्बन यौगिक है? आंसर है इसका ब्यूटेन।
ब्यूटेन। संतृप्त हाइड्रोकार्बन ऐसे यौगिक होते हैं जिनमें केवल एकल सहसंयोजक बंध होते हैं। संतृप्त हाइड्रोकार्बन ऐसे यौगिक होते हैं जिनमें केवल एकल सहसंयोजक बंध होते हैं, जिन्हें एल्केन्स भी कहा जाता है, जिन्हें एल्केन्स भी कहा जाता है। ब्यूटेन एक अल्केन है जिसका सूत्र सी फोर एच टेन है। ब्यूटेन एक अल्केन है जिसका सूत्र सी फोर एच टेन है। हालांकि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन सीधे श्रृंखला वाले यौगिक हैं जिनमें डबल या ट्रिपल सहसंयोजक बंधन होते हैं। डबल के साथ हाइड्रोकार्बन कार्बन परमाणु के बीच के बंधनों को एल्केन्स के रूप में जाना जाता है। एक सौ बानवे प्रश्न दोस्तों दिया गया है, निम्न में से कौन कार्बन का एक अपरूप नहीं है? कार्बन का एक अपरूप नहीं है। आंसर दोस्तों इसका ऑप्शन बी मीथेन। ग्रेफाइट है, हीरा है और कार्बन सिक्सटी बकमिनिस्टर फुलरीन भी है। ये कार्बन के अपरूप है मीथेन को छोड़कर। अपरूपता कुछ रासायनिक तत्वों का गुण है जो दो या दो से अधिक विभिन्न रूपों में मौजूद है। अपरूपता कुछ रासायनिक तत्वों का गुण है जो दो या दो से अधिक विभिन्न रूपों में मौजूद हैं। एक ही भौतिक अवस्था में तत्वों के आवंटन के रूप में जाना जाता है। एलोट्रोप एक तत्व के विभिन्न संरचनात्मक संशोधन है। तत्व के परमाणु एक अलग तरीके से एक साथ बंधे होते हैं। कार्बन के कई अपरूप है जैसे डायमंड, ग्रेफाइट, लॉन्सेडेलाइट, लॉन्सेडेलाइट, सी सिक्सटी, बकमिनिस्टर फुलरीन या बकी बॉल, सी पाँच सौ चालीस यानी कि कार्बन पाँच सौ चालीस और कार्बन सत्तर नमी युक्त कार्बन एकल दीवार, कार्बन नैनोट्यूब या बकी ट्यूब। मीथेन कार्बन का अपरूप नहीं है। मीथेन जो है वो कार्बन का अपरूप नहीं है। अगला प्रश्न है, कार्बन के निम्न में से किस कार्यात्मक समूह में ऑक्सीजन नहीं होता है? कार्बन के निम्न में से किस कार्यात्मक समूह में ऑक्सीजन नहीं होता है? आंसर है दोस्तों इसका हेलोजन में। ऑक्सीजन युक्त कार्यात्मक समूह अल्कोहल, ईथर, एल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ साथ कार्बोक्सिलिक एसिड के विभिन्न प्रकार के डेरिवेटिव जैसे एमाइड, एस्टर और एसिड हैलाइड है। ऑक्सीजन युक्त कार्यात्मक समूह अल्कोहल, ईथर, एल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ साथ कार्बोक्सिलिक एसिड के विभिन्न प्रकार के डेरिवेटिव जैसे एमाइड, एस्टर और एसिड हैलाइड है। R C O O H carboxylic acid, R C O X acid halide, R C बराबर O R ketone, R C H O aldehyde. Halogen समूह में ऑक्सीजन नहीं होती है। हेलोजन जो समूह होते हैं उनमें ऑक्सीजन नहीं होती है। एक सौ चौवन दोस्तों प्रश्न में दिया गया है, उस तत्व का नाम बताइए जिसका किसी यौगिक को कार्बनिक यौगिकों में वर्गीकृत करने के लिए उस यौगिक में होना आवश्यक है। उस तत्व का नाम बताइए जिसका किसी यौगिक को कार्बनिक यौगिकों में वर्गीकृत करने के लिए उस यौगिक में होना आवश्यक है। दोस्तों आंसर है इसका उसका कार्बन। आंसर दोस्तों वो तत्व है कार्बन। कार्बनिक यौगिकों में मौजूद सबसे आम तत्व कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन है। कार्बनिक यौगिकों में मौजूद सबसे आम तत्व कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन है। कार्बन और हाइड्रोजन मौजूद होने के साथ साथ अन्य तत्व जैसे फास्फोरस, सल्फर, सिलिकॉन और हैलोजन कार्बनिक यौगिकों में मौजूद हो सकते हैं। वे यौगिक जो इस नियम से संबंधित नहीं हैं अकार्बनिक यौगिक कहलाते हैं। वो कहलाते हैं अकार्बनिक यौगिक। श्रृंखलन का गुण डैश में प्रबल होता है। श्रृंखलन का गुण डैश में प्रबल होता है। आंसर है दोस्तों इसका कार्बन में। श्रेणीकरण का एक ही तत्व के परमाणु का एक श्रृंखला में बंधन है। श्रेणीकरण एक ही तत्व के परमाणु का एक श्रृंखला में बंधन है, जिसे एक श्रृंखला कहा जाता है। कार्बन के साथ कैटेनेशन सबसे आसानी से होता है, जो लंबी श्रृंखला और संरचना बनाने के लिए अन्य कार्बन परमाणु के साथ सहसंयोजक बंधन बनाता है। प्रकृति में कार्बनिक यौगिकों की विशाल संख्या की उपस्थिति का यही कारण है। एक सौ छप्पनवा दोस्तों में प्रश्न दिया गया है, मिथाइल प्रोपेन डैश का समावयव है। मिथाइल प्रोपेन डैश का समावयव है। आंसर इसका एन ब्यूटेन का, एन ब्यूटेन का। ब्यूटेन एक कार्बनिक यौगिक है जिसका सूत्र सी फोर एच टेन है, जो चार कार्बन परमाणुओं वाला एल्केन है, जो चार कार्बन परमाणुओं वाला एक एल्केन है। यह शब्द दो संरचनात्मक आइसोमर्स एन ब्यूटेन या आइसोब्यूटेन, जिसे मिथाइल प्रोपेन भी कहा जाता है, या इन आइसोमर्स के मिश्रण का उल्लेख कर सकता है। आईयूपीएसी नामकरण में हालांकि ब्यूटेन केवल एन ब्यूटेन आइसोमर को संदर्भित करता है, जो कि असंबद्ध संरचना वाला आइसोमर है। एक सौ सत्तावन प्रश्न दोस्तों दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक एल्डिहाइड है? निम्नलिखित में से कौन सा एक एल्डिहाइड है? आंसर है दोस्तों इसका प्रोपनेल। प्रोपनेल नामकरण की आईयूपीएसी प्रणाली एल्डिहाइड को एक विशिष्ट प्रत्यय एल प्रदान करती है। नामकरण की आईयूपीएसी प्रणाली एल्डिहाइड को एक विशिष्ट प्रत्यय एल प्रदान करती है। उदाहरण के लिए एच टू सी बराबर ओ मेथनॉल है, जिसे आमतौर पर फॉर्मेल्डिहाइड कहा जाता है। प्रोपेनेन केटोनिक समूह के अंतर्गत आता है। कीटोन्स में एक जोड़ा होता है। प्रोपेनल एक अल्कोहलिक समूह से संबंधित है। प्रोपेनल एक अल्कोहलिक समूह से संबंधित है। ओल अल्कोहलिक समूह में जोड़ा जाता है। प्रोपेन क्षारीय समूह से संबंधित है। जो प्रोपेन है वो दोस्तों क्षारीय समूह से संबंधित है। एक सौ अट्ठावन प्रश्न दोस्तों दिया गया है, निम्न में से किसकी एक शक्तिशाली फलीय गंध होती है? निम्न में से किसकी एक शक्तिशाली फलीय गंध होती है? दोस्तों आंसर है इसका एथिल एसीटेट की। एथिल एसीटेट की। एथिल एसीटेट का उपयोग चाय, गोंद, नेल पॉलिश रिमूवर और कॉफी में किया जाता है। एथिल एसीटेट का उपयोग चाय, गोंद, नेल पॉलिश रिमूवर और कॉफी में किया जाता है। यह एक रंगहीन तरल है, इसमें एक मजबूत फल सुगंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ उनसठवां प्रश्न, बकमिनिस्टर फुलेरीन डैश का अपरूप है। बकमिनिस्टर फुलेरीन डैश का एक अपरूप है। दोस्तों आंसर है इसका कार्बन का। कार्बन का।
बकमिनिस्टर फुलेरीन कार्बन का एक अपरूप है। बकमिनिस्टर फुलेरीन कार्बन का एक अपरूप है। बकमिनिस्टर फुलेरीन में सी सिक्सटी का सूत्र होता है। इसमें एक पिंजरे जैसी फ्यूड रिंग रचना है जो सॉकर बॉल फुटबॉल जैसा दिखता है। कार्बन के अन्य दो आवंटन ग्रेफाइट और डायमंड है। कार्बन के अन्य दो आवंटन यानी कि जो अपरूप हैं वो ग्रेफाइट और डायमंड है। दोस्तों ये हमारा अंतिम प्रश्न है, एक सौ साठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी कुछ कार्बन युक्त यौगिकों में से एक है जिन्हें कार्बनिक के रूप में वर्गीकृत नहीं किया गया है? निम्नलिखित में से कौन सी कुछ कार्बन युक्त यौगिकों में से एक है जिन्हें कार्बनिक के रूप में वर्गीकृत नहीं किया गया है? आंसर दोस्तों इसका साइनाइड्स। साइनाइड्स साइनाइड एकमात्र ऐसा यौगिक है जिसमें कार्बन होता है। साइनाइड एकमात्र ऐसा यौगिक है जिसमें कार्बन होता है लेकिन कार्बनिक नहीं होता है। साइनाइड एकमात्र ऐसा यौगिक है जिसमें कार्बन होता है लेकिन कार्बनिक नहीं होता है। अन्य उदाहरणों में carbon monoxide, CO, sodium bicarbonate, carbon dioxide और कार्बन टेट्राक्लोराइड शामिल है। दोस्तों इसी अंतिम प्रश्न के साथ रसायन विज्ञान सेक्शन के टॉपिक कार्बनिक रसायन विज्ञान से संबंधित दिए गए मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न हमारे पूरे होते हैं। दोस्तों वीडियो में दिया गया कंटेंट पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे यूट्यूब चैनल DHAMAKA GK को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आगे भी आपको मेरी एग्जाम रिलेटेड वीडियो मिलती रहे। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।